क्या आपको पता है रेनो ब्रैंड 2005 से अपनी कार्स को इंडिया में सेल कर रहा है लगबग हर कार सेग्मेंट में अपना लग ट्राय किया रेनो ने और इन्होंने बहुत सारी कार्स को शोकेस किया लेकिन कुछ-कुछ गाइडिया फ्लॉप होगी लाइक फ्लुएंस, ओलियोस, स्काला, पल्स, लॉजी, एंड कैप्चर लेकिन दो ऐसी कार्स हैं जो रेनो के लिए बहुत लखी साबित हुई है and that are Duster and Quid currently Triber भी रेनो के लिए बहुत अच्छे sales volume generate कर रही है Duster और Quid से related कुछ-कुछ वीडियोस इस channel पे और भी है जिनका link में आपको नीचे description box में दे दूँगा and इस वीडियो में हम सिर्फ Quid के बारे में ही बात करेंगे so initially it was launched in 2015 और इसको इंडिया की सबसे ज़्यादा fuel efficient car बताया गया लेकिन time के साथ साथ Renault ने इसमें बहुत सारे changes किया सबसे बहुत तो design को यह upgrade किया feature list को थोड़ा बड़ा किया एक powerful one liter engine को add किया और हमें AMT transmission भी देखने को मिला तो automatic इस price range में इस गाड़ी के लिए एक bus बना देता है लेकिन आज की rate में हमारे पास और भी बहुत सारे options available हैं और अगर मैं सिर्फ quid की बात करूँ तो आपको आज की rate में 13 variants मिल जाएंगे तो ऐसे में confusion बढ़ सकता है इस वीडियो को आप end तक देखते रहे हैं और मैं आपकी मदद करूँगा ताकि आप quid का best variant opt कर सकें जो आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा Hello friends, मैं हूँ आपका host Diviam और आप देख रहे हैं बाखु चैनल अब सबसे पहला सवाल ही आता है कि quid को opt क्यों करें तो काफी लोग इसके design से impress हो जाएंगे और मुझे भी personally इसका mini SUV look बहुत अच्छा लगता है पर अगर आप कुछ और देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ कि quid में आपको segment best wood space और ground clearance offer किया गया है अगर आप इसके top end variants को देखेंगे initially तो quid आपको थोड़ी सी सस्ती लगेगी लेकिन over the time service के time पे आपको थोड़ी थोड़ी मेंगी लगने लग जाती है and it is impossible to beat the service network of Maruti Suzuki in India लेकिन reno का भी service outlet आपको इंडिया की लगबर हर एक major city में देखने को मिली जाता है in short quid एक बहुत बेतनीम कार है लेकिन reno का जो brand image है वो Maruti Suzuki के सामने थोड़ा सा weak पढ़ जाता है लेकिन reno आपको इस कार पे 5 यर 1,00,000 km का warranty भी दे रही है तो आप शायद reno पे भरोशा कर सकते हैं anyways इसके variants को देख लेते हैं लेकिन उससे पहले engine और transmission पर एक बार नजर डाल लें आपको दो engine options मिलते हैं 800cc and 1000cc अगर फरक की बात की जाए तो 1000cc power wise 800cc से बहुत अच्छा है लेकिन fuel efficiency थोड़ी कम देता है लेकिन fuel efficiency में इतना भी फरक नहीं है लेकिन I'll strongly recommend कि अगर आप AMT लेने जा रहे हैं तो एक बाद test drive जरूर लीजेगा क्योंकि AMT सबको पसंद नहीं आता Now talking about the pricing part तो आज की date में इसकी on road Delhi prices लगबग 3.5 लाग से शुरू होके पौने 6 लाग तक जाती है तो देखते हैं कि इस pricing को variant wise कैसे divide किया गया है So starting with the base variant which is standard जो आपको सिर्फ 800cc और manual option के साथ ही मिलता है Full feature list आप अपनी screen पे देख पा रहे हैं बट यह बहुत बड़ी है तो अगर आप देखना जाते हैं तो वीडियो को pause कर लीजे बट मैंने इसमें से most practical features को highlight की है You get 11 safety features including ABS EVD driver airbag and reverse parking sensors जो की ज़रूरी है इंडिया में किसी भी गाड़ी को sale out करने के लिए and design को up market बनाने के लिए आपको SUV styled headlamps मिल जाते हैं with LED DRLs and split tight tail lamps with LED light guides then comfort में add करता है handy fuel lid और tailgate opening levers जो आपको driver seat के नीचे ही देखने को मिल जाएंगे तो petrol pumps पे और malls के entry gates पे आपको गाड़ी के बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है and quit में storage spaces की भी कमी नहीं आपको dedicated mobile, wallet और ticket holder का space देखने को मिलता है and last but not the least you get a LED digital instrument cluster तो देखने में तो 3.42 lakh पे standard variant एक बहुत अच्छा package लगता है पर क्या इसको लेना चाहिए I don't think so क्योंकि यहाँ पे आपको AC और music system देखने को नहीं मिलता तो उसकी एक कमी लगती है and इससे भी बड़ी कमी लगती है कि power steering नहीं दिया गया तो मेरे ख्याल से हमें next variant पे जाना चाहिए which is RX-E और similarly यहाँ पे भी आपको सिर्फ 800cc और manual का ही option देखने को मिलता है but यहाँ पे major addition है AC unit and foldable rear seat होने की वज़े से boot space को further increase किया जा सकता है तो basically 74,000 extra charge करने पे company आपको लगबग ना के बराबर ही addition दे रही है और यहाँ से पता लगता है कि सिर्फ quid की initial price को कम रखने के लिए standard variant रखा गया नहीं तो standard और RX-E में फरक ही किया है लेकिन फिर भी अगर आप इस गाड़ी को रखना चाते हैं तो as a secondary car इसको रख सकते हैं फिर आप music system बेशक बाहर से लगवा लीजेगा but I'll still prefer to switch to the next variant that is RX-L जहां से आपको 1 liter engine और automatic का भी option दिया गया है and as you can see यहाँ पे Neotech को highlight किया हुए जो Renault ने अभी recently ही quid में launch किया था और इसका पूरा नाम है Neotech RX-L तो RX-L का ही extension है तो सबसे पहले RX-L के कुछ highlights देख लेते हैं but interiors में sporty element थोड़ा जादा लगता है with the addition of power windows and power steering लेकिन power windows सिर्फ आपको front में ही देखने को मिलती है rear में आपको अभी भी manually ही windows को down करना पड़ेगा ORVNs को भी internally adjust किया जा सकता है जो parking करते वक्त काम आते हैं then comfort के लिहाज से इस variant में आपको remote keyless entry दी गई है जिसको आप central locking भी कह सकते हैं सबसे बड़ा highlight जो इस variant का है that is music system जिसमें radio, mp3, aux, usb, bluetooth सारे support देखने को मिल जाते हैं तो ये तो थी Rxl की बात Neotech में जो main highlight है वो है exterior design तो आपको दो options मिल जाते हैं with dual color scheme तो roof अलग color की होती है और body अलग color की होती है तो आपको इसमें दो options दिये गए है लेकिन इसके इलावा भी अगर आप interiors की बात करें तो आपको काफी कुछ जो styling मिलेगी वो बाकी quid के variant से अलग मिलती है तो एक personalized feel हो जाती है इवन technology की भी बात करें तो यहाँ पे आपको 8 inch का touch screen media unit system दिया गया है with android auto and apple car play support जिसकी मदद से आप अपने phone की selected apps को car की touch screen में ही देख पाएंगे तो वो एक और convenient feature हो जाता है तो इतना सब होने के बात जूद इसकी prices को एक बारी देखना पड़ेगा कहीं जादा तो नहीं बढ़गी तो अगर हम RxL को compare करें with RxE तो price gap हो जाता है 32,000 जो की totally justified है but Neotech के लिए आपको और 31,000 extra करने पड़ते है and RxE से Neotech RxL का जो price gap है वो 63,000 हो जाता है and I will prefer कि अगर आपका budget allow कर रहा है तो Neotech RxL को ही लीजिए and इसमें आपको 1L engine option भी देखने को मिलता है जिसके लिए आपको further 24,000 to 25,000 extra देने पड़ेंगे और अगर AMT या automatic लेना है तो और 34,000 spend करने पड़ते है and AMT variant में एक और addition मिलता है with the traffic assist feature तो basically जैसी आप brake से pair हटाते हैं अपने आप move करना शुरू कर देती है तो heavy traffic congested cities में ये बहुत ही मददगार feature साबित होता है तो अगर हम RxL की total price gap देखें तो ये साड़े 4,000,000 से शुरू होके साड़े 5,000,000 तक जा रहे है but the variants are still not over और अगर आप चाते हैं कि और जादा features चाहीं है तो दो variants बचे हैं let's talk about RxT first जो किसी टाइम पर quid का top end variant हुआ गरता था सबसे अच्छी चीज है कि RxT में rear parking camera मिलता है with guideline display जो reverse करते वग बहुत help करता है and RxT को अगर आप Neotech RxL से compare करेंगी तो design elements no doubt उतने तो नहीं है but still यहाँ पे भी एक personalized feel है और interiors में तो chrome का भी बहुत जादा इस्क्माल किया गया तो यह definitely आपको top end variant की feel देता है and अगर आप इसको Neotech से compare करते हैं तो 8 inch media unit screen जो Neotech में मिल रही थी वो यहाँ भी मिल रही है लेकिन अगर आप regular RxL से compare करें तो एक addition feel होती है and कुछ-कुछ ऐसे features हैं जो Neotech में नहीं थे और RxT में है तो वो है rear parcel tray जो मेरे को बहुत जरूरी feature लगा क्योंकि rear passengers के लिए storage space ना के बराबर है तो ऐसे में parcel tray पे समान रखा जा सकता है इसके इलावा front passengers के लिए एक fast USB charger का support दिया गया for adding the convenience and if you opt for 1 liter engine तो आपको कुछ और design elements मिल जाएंगे apart from a rear power window and a passenger airbag as an option अब RxT की pricing को RxL से compare करेंगे तो दो price gap निकल के आते हैं अगर Neotech से compare करेंगे तो price gap negligible है only 3,000 और 10,000 in case of 1 liter engines लेकिन अगर आप RxL से compare करें तब एक significant price gap है which is approximately 35 to 40,000 and hence I would like to say कि RxT और Neotech में सिर्फ design काई तो फरक है if you are happy with the design of RxT variant तो definitely यह आपको एक बहुत बढ़िया package देता है especially जब मैं देखता हूं कि इसमें आपको rear parking camera भी मिल जाता है with guideline display जो एक बहुत अच्छा feature है उसको निगलेक मत कीजिए लेकिन एक और variant अभी भी बचा हूँ है that is climber तो क्या यहां पे भी कुछ feature upgrade मिला है चलिए देख लेते हैं एक बारी तो यह अकेला ऐसा variant है जहां पे आपको 800cc का engine option नहीं मिलता है अगर इसमें changes की बात करें तो कुछ खास नहीं है आपको exterior और interiors में sporty orange accents देखने को मिलते हैं जगा जगा orange elements हैं तो एक subjective चीज है किसी को यह चीज पसंद आएगी किसी को नहीं लेकिन कुछ ऐसे features जो as an upgrade मिलते हैं वो है rear armrest जो quid को segment apart बना देता है and जो passenger airbag था and rear power windows वो तो आपको as an option मिलते हैं just like RXT तो mostly आप design elements के लिए 22,000 extra देते हैं जो मुझे इतना justified नहीं लगा तो सारे variants हमने देख लिए और मैंने आपको एक-एक variant का analysis भी बता दिया कि कौन सा आपके लिए सही है लेकिन अगर आप कहें कि सभी में से एक variant बताईए तो मैं कहूँगा RXT 1L manual के साथ जाए क्योंकि यहां पर आपको features और price का एक अच्छा combination देखने को मिल जाता है और 1L इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 800cc के ऊपर आपको 60% extra power देखने को मिलती है जिसका मज़ा आप सालो साल लेते रहेंगे जिसके लिए आपको सिर्फ initial एक extra cost पे करनी है that is only 30,000 तो इसी के साथ साथ इस वीडियो को end करते हैं अच्छा लगा हो तो like and share कर देना और अगर आप quid own करते हैं या फिर नई quid book करने वाले हैं मुझे बताइए कि आप कौन सा variant लेना पसंद करेंगे आपका कोई भी query या feedback हो वो भी नीचे comment section में लिख देना और पहली बार आयो तो चैनल को subscribe भी करते जाओ मैं आप से मिलता हूँ फिर जल्द एक नए वीडियो में till then bye